आ रहा हूं अधर्म का विद्वन्स करने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आदिपूरूस के 10 दिनों के बॉक्स अफिस कलेक्शन के बारे में लगभग 500 करोड से जादा के बजट में बनने वाली आदिपूरूस दुनिया भर से कितने करोड की करमाई कर चुकी हैं इस वीडियो में जानने वाले हैं तो वीडियो कोलाश्ट तक जरूर देखिएगा जैसा कि अब सभी जानते हैं दोस्तों कि 500 करोड के बजट में बनने वाली आदिपूरूस लंबे समय की इंतजार के बाद फाइनली 16 जून को रिलीज हुई थी रमैर पर अधारित इस फिल्म को हर किसी से उमिद थी और हर को इसे थीटर में जाकर देखना चाहता था लेकिन दोस्तों फिल्में रिलीज होने के बाद यह कुछ खास कमान नहीं कर पाई थी और यहां फिल्म कमाई के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी यह रिलीज से पहले लगा था लेकिन दोस्तों इस फिल्म के विज्वल और डालोक्स लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं है और इस फिल्म के जम कर नेगिटिविटी भी हुई लेकिन प्रकभास के इस टार्डम के वज़े से इस फिल्म ने अपने पहले हफ्ते तो काफी अच्छी शुरुआत की लेकिन यह फिल्म दूसरे हफ्ते दम तोड़ सुकी थी वीडियो को पूरा देखिएगा और कमेंट करके बताईएगे कि आपको अधिपूरुस फिल्म कैसी लगी जैसा कि आप से भी जानते हैं कि ओमरावाद के डारेक्शन में बनने वाली अधिपूरुस जिसके लीड रोल में आपको प्रभात क्रिटिशन और सेफ लिखान जैसे कई सारे बहतरीन एक्टर इस फिल्म में आपको देखने को मिलेगा अधिपूरुस को सबसे नेगेटिविटी उसके डायलोग की वज़े से बात करते हैं दोस्तों अधिपूरुस के सभी भासाओं के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो इस फिल्म को हिंदी तमिल मल्यालाम कर्णन सभी भासाओं में रिलीज किया गय था अधिपूरुस फिल्म का बजट लगभग साड़े 500 से 600 करूर रुपय का था अधिपूरुस फिल्म ने दुनिया भर में लगभग 9000 इस्क्रीन्स पर इसे रिलीज किया गय था सुरुआत करतें सभ सभ साहले बात करते हैं हिंदी नैट कलेक्षन की उसके बात करेंगे वड़ वीट कलेक्षन के बारे में तो अधिपूरुस ने हिंदी में कर चुकी थी इसी के साथ अधिपूर उसके हिंदी नेट कलेक्शन 159-152 करोड रुपए का हो रहा है अब बात करते हैं अधिपूर के वर्डवाइट कलेक्शन की तो आधिपूर उसके पहले दिन वर्डवाइट लगभग 140 करोड रुपय की दमदार कमाई किया वही तीन दिनों के विकेंड में इस फिल्म ने लगभग 310 करोड रुपय कमा लिये थे 6 दिनों में सभी भासाओ से दुनिया भार में इस फिल्म ने 410 करोड रुपय कमा लिये थी वही 7 दिन World Wide Market से सिर्फ 14 करोड की कमाई कर पाई थी इसी के साथ आधिपूरुस फिल्म का World Wide 7 दिनों को कलेक्शन 424 करोड का हो चुका था वही कल इस फिल्म ने World Wide Market से लगभग 12 करोड की कमाई की इसी के साथ आधिकूर उसका आट दिनों का वर्ल्ड वाइट मार्केट से कलेक्शन लगभग 436 करोड रूपय का हो रहा था वही बात करते हैं फिल्म के नवे दिन के यानि कल के बॉक्स अफिस की तो इस फिल्म ने कल अपने नवे दिन वर्ल्ड वाइट लगभग आज से 9 करोड रूपय की कमाई की वही आज अपने दस्वे दिन यह फिल्म लगभग 9 करोड रूपय के आगड़े को तच करते हुए नजर आ रही है जिससे इस फिल्म का टोटल वर्ड वाइट कलेक्शन लगभग 4.5 करोड ही हो पा रहा है आपको क्या लगता है दोस्तों की आधिपुरूश 500 करोड के कलब में सामिल हो पाएगी या नहीं क्या यह मुवी वर्ड वाइट 5.5 से 5.5 करोड कमा पाएगी या नहीं हमें अपनी राइ कामेंट काना बिल्कुल न भूले और वालिवूट साउसर जूरी सभी बड़ी अपडेट के रिए आपके अपने चैनल केस के रिव्यू को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा